अचानक NDA की मीटिंग बुलाकर बड़ा फैसला लेने की तैयारी में थे नीतीश कुमार, लेकिन मीटिंग में तो कुर्सी को लेकर ही बवाल खड़ा हो गया। पहले केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंह को आगे बैठाया नहीं गया, फिर नीतीश कुमार के पड़ोस की कुर्सी खाली हो गई और इस खाली कुर्सी पर ललन सिंह नहीं बैठे, उल्टा भड़कते हुए नजर आए हैं। तो एक एक तस्वीर निकलकर सामने आई है और ये तस्वीरें सोशल मीडिया पर वायरल हैं। और तो और जो मुर्दाबाद के नारे लगाए गए हैं उसने तो डबल फजीयत करवाने का काम किया है। तो फिलहाल NDA की मीटिंग में क्या हुआ है, नीतीश कुमार ने क्या फैसला लिया है और नीतीश की मीटिंग में भारतीय जनता पार्टी कैसे खेल गई है, आपको एक एक करके बताएंगे, लेकिन उसके पहले तस्वीरें दिखाते हैं। तस्वीरें आप अपनी फुल स्क्रीन पर देखिए। आप तस्वीरों में देख सकते हैं कि कैसे केंद्रीय मंत्री ललन सिंह भड़के हुए हैं, नाराज दिखाई दे रहे हैं। वहीं दूसरी तरफ नीतीश कुमार हैं कि मुस्कुराते हुए नजर आ रहे हैं। ये वही ललन सिंह हैं, जब भी मीटिंग होती थी तो नीतीश कुमार के पड़ोस में बैठते थे, लेकिन अब आप देख सकते हैं कि कैसे उनको साइड कर दिया गया है। आपको बता दें, ललन सिंह और नीतीश कुमार के बीच सब कुछ ठीक नहीं चल रहा है। इसका अंदेशा तभी हो गया था जब पिछली बार JDU की कार्यकारिणी की बैठक में ललन सिंह शामिल नहीं हुए थे, तब शामिल नहीं हुए थे और अब NDA की बैठक में पहुंचे हैं और पहुंचे हैं तो कितना प्रेशर में नजर आ रहे हैं या फिर यूं कहें भड़के हुए नजर आ रहे हैं। तस्वीरें अपने आप में साफ कर रही हैं। आपको बता दें, जिस तरीके से ललन सिंह नाराज हैं और साइड में बैठे हुए हैं, ये अपने आप में कोई छोटी बात नहीं है, क्योंकि नीतीश कुमार और ललन सिंह हमेशा पड़ोस में बैठते हैं। इस बार न जाने क्या हो गया है कि दोनों की नाराजगी मंच पर ही साफ दिखाई दे रही है। अब एक तरफ जहां नाराजगी निकलकर सामने आई है, भड़के हुए ललन सिंह दिखाई दिए हैं, वहीं दूसरी तरफ नीतीश कुमार के पड़ोस की कुर्सी खाली दिखाई दी है तो खबरें भी बनाई गई हैं। सिर्फ तस्वीरें नहीं निकलकर सामने आई हैं, ये अपने आप में इतनी बड़ी बात है कि खबर भी मौजूद है। खबर आप देखें नवभारत टाइम्स की, देखिए इसमें लिखा है कि NDA की मीटिंग में नीतीश के राइट वाली कुर्सी खाली क्यों, बिहार सीएम के चेहरे पर मुस्कान तो ललन सिंह दिखे हैं सीरियस, तो सीरियस दिखे हैं और कितना सीरियस दिखे हैं आप तस्वीरों में साफ देख सकते हैं। एक तरफ ललन सिंह हैं, दूसरी तरफ केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंह हैं। आपको बता दें, गिरिराज सिंह को कायदे से तो केंद्रीय मंत्री होने के नाते फ्रंट रो में बैठालना चाहिए था, लेकिन उन्हें पीछे डाल दिया गया है या फिर यूं कहें पीछे बैठाल दिया गया है। बेचारे गिरिराज सिंह लगातार नीतीश कुमार की तरफ ताक रहे हैं, लेकिन नीतीश कुमार हैं कि उन्हें पलट कर देखना तक जरूरी नहीं समझते हैं। फिलहाल बिहार में कैसे गिरिराज सिंह और नीतीश कुमार के बीच तलवारें खिंची हुई हैं, ये किसी से छुपा हुआ नहीं है। आप अच्छे से जानते हैं कि पहले तो गिरिराज सिंह ने बिहार में हिंदू स्वाभिमान यात्रा निकाली है और इस यात्रा के दौरान लगातार भड़काऊ भाषण दिए जा रहे हैं। कहना है कि बटोगे तो कटोगे, अगर मुसलमान तुम्हें एक थप्पड़ मारे तो तुम पलटकर उसको सौ थप्पड़ मारो।
ऐसे में नीतीश कुमार गिरिराज सिंह से दूरी बना रहे हैं, क्योंकि नीतीश कुमार के लिए मुस्लिम वोट बैंक कितना जरूरी है ये किसी से छुपा हुआ नहीं है। तो एनडीए की मीटिंग है, एनडीए की मीटिंग को बुलाया तो इसलिए गया है कि एकजुटता दिखाई जाए, लेकिन आपस में कितनी खींचतान मची हुई है या फिर यूं कहें कुर्सी को लेकर बवाल खड़ा हो गया है, आप तस्वीरों में साफ देख सकते हैं। नीतीश कुमार ने अचानक से 28 अक्टूबर को मीटिंग बुलाई। ये मीटिंग बिहार में बुलाई गई, सीएम हाउस पर बुलाई गई। सोचा था कि इसमें बड़े-बड़े फैसले लिए जाएंगे, लेकिन जब कुर्सी को ही लेकर और बैठने को ही लेकर फैसला नहीं हो पा रहा है तो क्या फैसले लिए जाएंगे, आप समझ सकते हैं। फिलहाल मैं यहां पर आपको बता दूं कि ये जो मीटिंग हुई है, इस मीटिंग को लेकर बवाल और भी ज्यादा तब खड़ा हो गया है जब मुर्दाबाद के नारे लगाए गए हैं। एक तरफ अंदर मीटिंग चल रही है, दूसरी तरफ बाहर मुर्दाबाद के नारे लगाए गए हैं और पुतला फूका गया है।
पटना पुलिस मुर्दाबाद, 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 पटना पुलिस मुर्दाबाद, मुर्दाबाद, मुर्दाबाद।
तो आप तस्वीरों में देख सकते हैं कि कैसे नीतीश कुमार इस मीटिंग में फंस गए हैं। बेचारे अंदर कोई सुनने के लिए तैयार नहीं है और बाहर सीएम हाउस के पुतला फूका जा रहा है। खबर तो यहां तक निकलकर सामने आई है कि नीतीश कुमार की सुरक्षा में भारी चूक हो गई है। खबर आप देख सकते हैं, खबर में लिखा भी हुआ है कि सीएम हाउस के अंदर चल रही थी एनडीए की बैठक, बाहर हुआ है बवाल, पुलिस के खिलाफ नारेबाजी और पुतला दहन किया गया है। तो बवाल खड़ा हो गया है और भयंकर बवाल खड़ा हो गया है। बेचारे नीतीश कुमार ना इधर के रहे ना उधर की स्थिति में फंस चुके हैं। पहले तो जो नेता आए हुए हैं वो तो सुनने के लिए तैयार नहीं है, और दूसरा मैं आपको बता दूं कि नीतीश कुमार की इस मीटिंग से कई नेता गायब हो गए हैं। ऐसे में खबरें ये चलाई जा रही हैं, सवाल ये किया जा रहा है कि जब मीटिंग नीतीश कुमार ने बुलाई थी तो नीतीश कुमार ने इस मीटिंग में बोला क्या है। तो नीतीश कुमार ने क्या बोला है क्या नहीं बोला है, इसको लेकर तो कोई आधिकारिक बयान निकलकर सामने नहीं आया है, लेकिन हाँ खबर जरूर निकलकर सामने आई है कि इस मीटिंग में यह तय हुआ है कि नीतीश कुमार के नेतृत्व में 2025 में बिहार के विधानसभा चुनावों में 220 सीटें एनडीए हासिल करेगा। मतलब आप देख सकते हैं कि मजाक बना रखा है। 2020 के विधानसभा चुनावों में जब सब कुछ ठीक चल रहा था तब तो एनडीए को 125 सीटें आई थी और अब 220 सीटों का लक्ष्य रखा गया है। 2024 लोकसभा चुनावों में 400 सीटों का लक्ष्य रखा गया था और अब बिहार के विधानसभा चुनावों में 220 सीटों का लक्ष्य रखा गया है और टोटल सीटें होती हैं दो तो जैसे रुझान निकलकर सामने आ रहे हैं, ऐसे में आप इतना तो अंदाजा लगा ही सकते हैं कि क्या नतीजे होने वाले हैं। फिलहाल मैं आपको बता दूं, जो एनडीए की बैठक बुलाई गई है और इस बैठक में जो फैसले लिए गए हैं वो अपने आप में कितने खोखले हैं, इसका अंदाजा आप इस बात से लगा सकते हैं कि पहले तो मीटिंग में बवाल खड़ा हो गया, वहीं दूसरी तरफ मैं आपको बता दूं कि इस मीटिंग में पूर्व मुख्यमंत्री और मौजूदा केंद्रीय मंत्री जीतन राम मांझी नहीं पहुंचे। चिराग पासवान भी इस मीटिंग से गायब रहे हैं।
NDA की बैठक है, लेकिन बड़े बड़े नेता जो कि बिहार से जुड़े हुए हैं वो नीतीश कुमार की मीटिंग में नहीं शामिल हुए हैं। और खबर ये निकलकर सामने आ रही है कि दिल्ली में विभागीय बैठक बुलाई गई थी, इसके चलते नीतीश कुमार की मीटिंग में कई बड़े नेता नहीं पहुंच पाए हैं। तो आप समझ सकते हैं कि भारतीय जनता पार्टी ने कितना बड़ा खेला किया है। पहले तो नीतीश कुमार NDA की मीटिंग में नहीं शामिल हुए, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की मीटिंग में नहीं पहुंचे, गृह मंत्री अमित शाह की मीटिंग में नहीं पहुंचे, और अब जब नीतीश कुमार ने मीटिंग बुलाई है तो कई घटक दल गायब हो गए हैं, कई भारतीय जनता पार्टी के नेता गायब हो गए हैं। ऐसे हालातों में जब ये रुझान निकलकर सामने आ रहे हैं तो आपको क्या लगता है? लक्ष्य तो तय कर दिया गया है कि NDA इस बार 220 सीटें लाएगी, लेकिन फिलहाल जैसे रुझान है अंजाम क्या होगा साफ नजर आ रहा है। तो इस सवाल के जवाब में आपकी क्या राय है कि india वर्सेस NDA में बिहार विधानसभा चुनावों में कौन बाजी मारेगा? जो भी आप सोचते हैं हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, हमारे चैनल को लाइक करें, Subscribe करें, ज्वाइन करें। फिर मिलते हैं अगली खबर के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।